जय हिंद सभी pensioner बंधु, आज मैं आपके समक्ष sparsh pension की संपूर्ण सीरीज लाया हूं, जिसमें बड़ी ही बारीकी बातों से लेके सूक्ष्म बातों से लेके बड़ी-बड़ी बातें भी करूंगा। तो यह एक श्रृंखला है जिसमें छोटी-छोटी बातें सारी कवर की जाएगी। हमारे कमेंट सेक्शन में सारे pensioner सवाल करते थे, अपने संदेह को दूर करना चाहते थे, तो हमने सोचा कि एक श्रृंखला ही बना लें और जिसमें सभी बातों को कवर कर लिया जाए। तो sparsh, जैसा कि हम सब जान रहे हैं कि यह एक कंप्रीहेंसिव पेंशन पैकेज है, सीपीपी भी है, जिसमें कि एंड टू एंड सिस्टम है, जिसमें फैसिलिटेट किया जाएगा, आपको आसान करने के लिए किया जाता है। इसमें डिफेंस pensioner का, जिसमें कि चारों आ रहे हैं, आर्मी के, एयरफोर्स के, नेवी के और डिफेंस सिविलियन के, इन सब का इनके डिसबर्समेंट तक, यानी कि आपके अकाउंट में रुपया पहुंच जाने तक का कार्य कर रहे हैं। और इससे पहले का जो कार्य है पेंशन सैंक्शन करना, ये सैंक्शन कर रहे हैं, डिसबर्स कर रहे हैं और क्रेडिट भी कर रहे हैं, यानी कि वन सॉल्यूशन है, वन टू वन है। यह हम सब जान रहे हैं कि उनके दावा जो है कि यह एक right pension at right time है, उनका टैगलाइन sparsh pension का। लेकिन ये कितना सही है, कितना ये प्रासंगिक आज रह गया है, यह तो सवाल के घेरे में है। ऐसा दावा प्रस्तुत किया जाता sparsh टीम के द्वारा कि यह सिक्योर है, रिलायबल डिजिटल प्लेटफॉर्म है, जिसमें कि सारे पेंशन से रिलेटेड एक्टिविटीज कवर होते हैं। तो इसे तो मानने में हमें कोई एतराज़ नहीं है। लेकिन हमारे लिटरेसी जो है, हमारे अधिकतम pensioner के जो बुजुर्ग हो गए हैं, सीनियर सिटीजन हैं, सुपर सीनियर सिटीजन हैं, फैमिली pensioner है, उनके डिजिटल इतना लिटरेसी नहीं है और sparsh सिस्टम भी आज इतना प्रूफ नहीं हो चुका है, एरर प्रूफ नहीं है, आए दिन क्रैश हो जाते हैं, pcda के साइट कई महीनों से चल नहीं रहे हैं। तो हमारी कुछ तो खुद के कारण और कुछ sparsh के कारण, और अंततः हम कह सकते हैं कि sparsh के कारण ही, क्योंकि sparsh के जो एंड यूजर हैं उनकी जो लिटरेसी लेवल है उसको मद्देनज़र रखते हुए इसे अभी और भी कई सुधार करने की ज़रूरत है। तो इस वीडियो में, इस श्रृंखला में मैं आपको सबसे पहले तो यह बता दूं, खुशखबरी से शुरू करता हूं कि जो वार्षिक पेंशन है जो निर्बाध रूप से जारी रहे, इसके लिए हमें जीवन प्रमाण पत्र जमा करना पड़ता है हर वर्ष, इसकी तिथि बढ़ा दी गई है और यह जनवरी तक, जनवरी 2024 तक कर दिया गया है, जो कि नवंबर तक था। अर्थात आप कह सकते हैं कि तीन महीने की बढ़ोतरी हो गई है। आप टोटल दो महीने की बढ़ोतरी कह सकते हैं, जो कि 30 नवंबर तक आपको जमा करना होता था। अब इसे आप 31 जनवरी तक जमा कर सकते हैं, यानी कि आज तक भी आपने जमा नहीं किया तो घबराने की बात नहीं, आपके पास अभी भी समय है, आप 31 जनवरी तक भी जमा कर दें। यानी कि आपका जनवरी का पेंशन तो हर हाल में आएगा, फरवरी का पेंशन नहीं आएगा अगर आपने 31 जनवरी तक जमा नहीं किया। तो यह तो खुशखबरी की बात है। अब आपको मैं बताऊं, तथ्य से अवगत कराऊं कि अभी तक पेंशन, डिफेंस pensioner जो माइग्रेट होने हैं, लगभग 33 लाख से 35 लाख तक कयास लगाया जा रहा है कि इतने pensioner हैं, उसका चरणबद्ध तरीके से माइग्रेशन हो जाएगा। अभी तक जो तथ्य वेबसाइट पर दर्शाए जा रहे हैं, इसमें तीस लाख आठ हजार करीब माइग्रेशन हो चुके हैं, जिसमें भारतीय सेना के 22 लाख हैं, करीब twenty one lakh eighty seven thousand four hundred twenty का डाटा दर्शाया जा रहा है, जहां की भारतीय वायुसेना का 2 लाख के करीब है, जो कि two lakh two thousand nine eighty है, और नेवी के करीब 1 लाख है, जिसमें कि 98,425 दिखाया जा रहा। और डिफेंस सिविलियन जो हमारे डिफेंस के तीनों विंग को सपोर्ट किया करते हैं अलग-अलग तरीकों से, इनकी माइग्रेशन की संख्या लगभग सवा पाँच लाख आप कह सकते हैं, five point two one, five lakh twenty one thousand five hundred twenty five दिखाया जा रहा है। तो यह तो तथ्य है। अब मैं इस श्रृंखला के जरिए तमाम बातों से आपको अवगत कराने जा रहा हूं और हमारा प्रयास होगा कि हमारे pensioner बंधु भुक्त भोगी न बने, क्योंकि आज का समय सिर्फ जानकारी रखना ही नहीं, उसे लागू भी करना है, अमल में भी लाना है, और इसी दिशा में मैं निरंतर प्रयास करते रहा हूं। आगे की जानकारी आपको मैं बताऊं, पूरा विषय सूची इस श्रृंखला की बताऊं, उससे पहले मैं विनम्र निवेदन आप सबों से करता हूं कि अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं या देखा करते हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य ही सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने से न कि मेरा भला होगा, आपका भी भला होगा, क्योंकि हमारे भलाई में ही आपका भलाई भी शामिल है। जब हमारा चैनल ग्रो करेगा तो हम बड़ी सी बड़ी स्किलफुल टीम लगा सकते हैं, एडिटिंग में लगा सकते हैं, उन तथ्यों के रिसर्च पर लगा सकते हैं। तो आप अवश्य ही सब्सक्राइब करें। कई लोग देखते हैं, मैं देखता हूं हमारे चैनल में हजारों की संख्या में व्यूअर्स हैं, लेकिन सब्सक्राइबर्स की संख्या बड़ी ही कम है, जो कि हमें थोड़ा सा हतोत्साहित करता है। तो हमारे भी मोटिवेशन को ध्यान में रखते हुए आप अवश्य ही सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों संबंधी के साथ साझा करें। आपको बेहतर लगता है तो लाइक करें, और बेल आइकन तो अवश्य ही पुश करें। और जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपको भी यूट्यूब अधिकार देता है कि आप कमेंट सेक्शन में यूज कर सकते हैं, लिख सकते हैं, पूछ सकते हैं, बता सकते हैं, तो आप भी इंपावर्ड होते हैं जब सब्सक्राइब करते हैं। अब मैं आपको सीधे ही विषय वस्तु पर ला रहा हूं कि इस श्रृंखला में मैं किन-किन विषय वस्तुओं पर बात करूंगा। तो सबसे पहला तो मैं यह बताऊंगा कि ये जो माइग्रेशन है, प्रवासन क्रिया है, इसमें शामिल कितने चरण हैं, इन सारे चरण स्टेप्स को मैं बताऊंगा। अब आपको क्या-क्या करना है अगर आपका माइग्रेशन हो गया है तो। माइग्रेशन होने का पहला चरण होता है एसएमएस आना। अगर एसएमएस आया है तो क्या करना है, एसएमएस नहीं आया है तो क्या करना है, फिर अगर यूजर आईडी या password आया है तो क्या करना है, नहीं आया है तो क्या करना है, फिर password रीसेट करना है तो कैसे रीसेट करना है, और कई तरह की आपकी अनिवार्य डॉक्यूमेंट सबमिट करना है, डिक्लेरेशन करना है, यानी कि मैंडेटरी डिक्लेरेशन करना है, ये आप कैसे करेंगे। आपको टैक्स अगर बचाना है उसके लिए क्या करना है, आपको टैक्स लगा है या कितना पेंशन मिला है, ये सब की जानकारी, यानी कि आपके जो PPO हैं उसे कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, कोरिजेंडम PPO अगर इशू हुआ है तो वो कहाँ मिलेंगे, पेंशन स्लिप जो हर महीना मिलता है वो कहाँ मिलेगा, फॉर्म 16 कहाँ मिलेगा, इस तरह की तमाम जानकारी भी हम आपको देने जा रहे हैं। इसके साथ ही आपके जो प्रोफाइल हैं जिसमें कि सारी आपकी पर्सनल डाटा है, सर्विस के डाटा हैं, आपके फैमिली के डाटा हैं, बैंक डिटेल्स हैं, ये क्या-क्या है, कैसे देखेंगे, अगर कुछ गलतियां हैं तो किस तरह से चेंज करेंगे, इसके लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट अपलोड करने पड़ सकते हैं, तो ये सब तमाम जानकारी आपको हम देंगे। फिर अगर आपने अपडेट किया लेकिन नहीं हो रहा तो इसके लिए क्या रिड्रेसल मैकेनिज्म है, क्या ग्रेवियंसेस है, क्या कंप्लेन मैकेनिज्म है, क्या इसका अपीलेट अथॉरिटी है, ये सब की भी बात करेंगे। अगर आप सर्विस सेंटर में जाते हैं, कहाँ जाना है, कैसे जाना है, कैसे ढूंढना है, फिर वहाँ जाने पर आपको कौन-कौन सी सुविधाएं मिलेगी, वेबसाइट में कौन-कौन सी सुविधाएं हैं, ये सब आपको हम बताएंगे। आपको आधार नंबर अपडेट करना है, मोबाइल नंबर अपडेट करना है तो कैसे अपडेट करेंगे। इसके स्पर्श में ही अगर आप डीएलसी डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट जमा करना चाहते हैं या एमएलसी करना चाहते हैं तो उसके क्या प्रावधान हैं। अगर pensioner की अकस्मात मृत्यु हो जाती है तो इसके बाद पारिवारिक पेंशन कैसे प्रारंभ किया जाए, उस मृत्यु की रिपोर्टिंग किस तरह से की जाए, तो ये तमाम जानकारी यानी कि pensioner के लिए क्या-क्या करें और क्या न करें, यह सब अगर होमवर्क अभी से आप करके रखेंगे, मुझे उम्मीद है अगर आप दर्शक हैं तो अभी तक आपका माइग्रेशन अवश्य ही हो चुका होगा। तो इस श्रृंखला की प्रथम वीडियो मैं प्रारंभ करूंगा इसी से कि कौन-कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व हैं इसमें माइग्रेशन प्रोसेस में। जैसा कि हम सब जान रहे हैं, pcda पी इलाहाबाद में ही स्पर्श सिचुएटेड है, जो कि यह काम कर रहा है टीसीएस के द्वारा।
इसका एपेक्स बॉडी है सीजीडीए, जो दिल्ली धौला कुआं में अवस्थित है। सीजीडीए के ही ऑर्डर पर pcda काम करते हैं और इस तमाम जो चरण है इसमें बड़ा ही ड्यू डिलीजेंस यानी कि बड़ा ही ख्याल रखा जा रहा, बहुत ही सुधार किया जा रहा है, लेकिन बड़ा ही सूक्ष्म है जिससे कि लाभ नहीं मिल पा रहा हमारे पेंशन भोगियों को। इस ड्यू डिलीजेंस के बाद ही माइग्रेशन की प्रक्रिया की जाती है। अब इस ड्यू डिलीजेंस को क्या है, अभी तक बैंक से हमारा पेंशन आ रहा था तो बैंक से माइग्रेट किया गया, यानी कि उस डाटा को लिया गया जिस डाटा के आधार पर वो पेंशन देते थे। दूसरा डाटा उनके पास रिकॉर्ड ऑफिस से भी आया है, pcda भी के पास भी सैंक्शनिंग अथॉरिटी थे, उनके पास भी था। इन दोनों की तुलना की जाती है और जब एग्जैक्ट हो जाती वेरिफिकेशन, तुलना में भी ड्यू डिलीजेंस की ज़रूरत होती है। जब तुलना कर लेते हैं, जब कुछ सटीक पाया जाता है, तब इसे माइग्रेट किया जाता है। अब इन तमाम परिश्रम के बाद भी अगर हम pensioner बंधुओं का अगर कोई समस्या रह जाता है तो उसके लिए भी उन्होंने मैकेनिज्म दिया है। तो स्पर्श ने सबसे पहले उनका कहना यह है कि ये तमाम परेशानी हम लोग जो ले रहे हैं, परिश्रम कर रहे हैं, ड्यू डिलीजेंस कर रहे हैं, इसके बाद भी अगर कोई प्रॉब्लम आपको रह जा रहा है तो आपके पास क्या-क्या टूल्स अवेलेबल है वह मैं बताऊं। सबसे पहला तो यह है कि हमारे डिफेंस इंस्टॉलेशन के द्वारा ही आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, आप जहां कहीं भी रिकॉर्ड ऑफिस के पास या उनके किसी भी स्टेशन के आसपास अगर रह रहे हो तो वहाँ स्पर्श का एक्सक्लूसिव सर्विस सेंटर है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मदद करेगी। जहाँ की कंप्यूटर होते हैं, जानकार व्यक्ति होते हैं सर्विंग, वो आपकी मदद करेंगे, आपकी समस्या के अनुसार आपको समाधान देंगे। इसके साथ ही टोल फ्री नंबर है, जो कि टोल फ्री नंबर आप समझ ही रहे हैं कि आप कह सकते हैं कि माशा अल्लाह है, कब लगेगा, किनका लगेगा, नहीं लगेगा, यह तो आप कह नहीं सकते हैं, लेकिन भरोसा जरूर करना चाहिए। अभी धीरे धीरे उनकी service line, customer care executive की संख्या बढ़ाई गई है, तो उम्मीद की जा सकती है कि हम मिल जाएगा। इसका नंबर आप अवश्य ही अब याद रखें, one eight double zero one eight zero five three two five. इस नंबर पर आप निरंतर प्रयास करते रहेंगे, संभव है कि मिल जाएगा। फाइव डेज वर्किंग डे होता है इनका, नाइन टू सिक्स वर्किंग होता है, तो मिल जाएगा और काफ़ी कुछ जानकारियां भी आपको मिल जाएगी। इसके साथ ही इनके लैंडलाइन नंबर भी हैं। प्रयागराज का लैंडलाइन जो एसटीडी कोड है जीरो फाइव थ्री थ्री और two four two one eight seven seven number है, फिर zero five three two two four two one eight seven nine है और तीसरा नंबर है zero five three two two four two one eight eight zero. तो ये तीन लैंडलाइन नंबर है, इन सब पर भी ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावे ईमेल भी है, तो ईमेल पर भी आप देखे अपने बिंदुओं को रख सकते हैं, उनसे इंटरेक्ट कर सकते हैं और समाधान पाने की उम्मीद कर सकते हैं। इसके साथ ही तीसरा है सीएससी।
स्पर्श की टीम ने, pcda ने करीब साढ़े चार लाख भारतवर्ष में पूरे सीएससी हैं, जो citizen service common service centre हैं, जो कि एक तरह के साइबर कैफ़े हैं, हमारे कई तरह के डिजिटल सेवाएं उपलब्ध कराती हैं। और डिफेंस pensioner के लिए यह सेवा शुल्क नहीं लेंगे, क्योंकि यह सेवा शुल्क जो चार्ज करेंगे ये सीधे सीजीडीए पे करेगा, यानी कि हमें उनके पास जाना है। वो सफिशिएंट और उन्हें ट्रेनिंग दिया गया है एमओयू के तहत। ट्रेनिंग के तहत आपकी लगभग सारी समस्याओं का निदान वो करने में सक्षम है। तो आप सीएससी भी अप्रोच कर सकते हैं। सीएससी आपके घर के पास आसपास कहाँ है तो वेबसाइट में जाके आप देख सकते हैं। वेबसाइट आप जान ही रहे होंगे अभी तक कि इसका जो स्पर्श का वेबसाइट है H T T P S colon double slash sparsh dot defence pensioner dot gov in. तो इस साइट में जाके आप उनके सीएससी का पता कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं कि आपके निवास से नज़दीक कहाँ है। कहने को बहुत कुछ है पर वीडियो बहुत बड़ा ना हो जाए और आज श्रृंखला की शुरुआत है तो इस वीडियो को मैं छोटा ही रख रहा हूं और ये श्रृंखला हमारा जारी रहेगा। अगले वीडियो में हम फिर से आपसे बात करेंगे कि किस तरह से माइग्रेशन चेक किया जाए, आपका माइग्रेशन हुआ या नहीं सबसे पहला, और अगर हुआ तो उसके बाद यूजर आईडी password मिला या नहीं। तो फिर से मैं मिलता हूं, तब तक सभी फौजी बंधुओं को जय हिंद। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अवश्य ही सब्सक्राइब करें। मैं फिर से मिलता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ बने रहने के लिए।